इतने खिलखिलाते लोधी साहब नजर आ रहे हैं, क्या राज है लोधी साहब, बताएं।
नहीं, इसमें कोई दो राय नहीं है। हंसने का कारण या मुस्कुराने का कारण यही है कि देश की जनता की जीत हो रही है और देश के मुद्दों की
क्या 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 मुद्दों को पुरजोर तरीके से उठाया जो आपको लगता है कि जनता के दिलों में घर कर गए, बताएं जरा। बेरोजगारी भी एक बड़ा मुद्दा।
आ, आप देख रहे हैं कि किसानों के मुद्दे थे, महिलाओं के मुद्दे थे, महंगाई का मुद्दा था और नौजवान का मुद्दा था, पर्चा लीक था, तमाम ऐसे मुद्दे थे जो जनता तक गए और जनता को समझ में आया कि हाँ, वो लोग ये सोच रहे थे कि इन्हों इनका अहंकार बहुत ज़रूरी है टूटना।
हाँ,
इन्होंने तो महिलाओं की बात करते हो आप, तो महिलाओं के हाथरस की घटना हो, हमारे पिंकी लोधी की घटना हो, मनीषा वाल्मीकि की घटना हो, बदायूं की घटना हो, और तो और जो गोल्ड मेडलिस्ट महिलाएं थी उनको आज तक न्याय नहीं मिला।
नहीं नहीं राकेश जी, ये ये महत्वपूर्ण बात आपने कही, लेकिन लेकिन सवाल यहां राकेश जी ये सारे मुद्दे हैं, लेकिन आनंद दुबे जी सवाल ये होता है कि भारतीय जनता पार्टी विकास की बात करती है, भारतीय जनता पार्टी लोगों को राशन देने की बात करती है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी, मैं आऊंगा आपके पास, केंद्रीय मंत्री बीएल वर्मा पीछे चल रहे हैं,
केवल जुमलेबाजी करने से कुछ नहीं होता है देश चलाने के लिए। वो तो लड़े ही नहीं चुनाव।
स्मृति ईरानी भी आगे चल, पीछे चल रही है, माफ कीजिएगा, ये बड़ी खबर।
SP Singh Baghel, sorry SP Singh Baghel के बारे में अपडेट है।
हाँ,
केंद्रीय मंत्री पंकज चौधरी यहां पर आगे चल रहे हैं, केंद्रीय मंत्री कौशल किशोर पीछे चल रहे हैं।
कौशल किशोर पीछे चल रहे हैं,
ये बड़ी खबर, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आगे चल रहे हैं, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी यहां पर पीछे चल रही हैं, बड़ा अपडेट।
बिल्कुल। तो ये कुछ केंद्रीय मंत्रियों का आंकड़ा हम आपको बता रहे हैं, कौन कौन पीछे चल रहे हैं। बीएल वर्मा पीछे चल रहे हैं, केंद्रीय मंत्री एसपी सिंह बघेल आगे चल रहे हैं और केंद्रीय मंत्री पंकज चौधरी भी आगे चल रहे हैं। कौन आगे चल रहा है, कौन पीछे चल रहा है, ये देखिए, ये डेटा।
बिल्कुल, बीएल वर्मा के बारे में शायद कुछ लगता है कुछ गलत अपडेट है, बीएल वर्मा क्योंकि चुनाव नहीं लड़े हैं तो आंकड़ा गलत अपडेट हो गया है शायद। मैं चाहूंगा आउटपुट से कि बीएल वर्मा की जरा प्लेट को अपडेट कर दिया जाए।
हाँ।
लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि लोकसभा 2024 543 सीटें जो है, nda दो सौ बानवे, ये जो फिगर है देखिए, इसमें आप देखिए कि दो सौ बानवे में अगर आप देखें 233 यानी कि और अदर्स 18, यानी कि अगर इस 292 में फूट डाली जाती है नीतीश को या बाकी जो nda के साथी हैं उनको इधर अपने पाले में यहां पर india alliance कोशिश करता है लाने की, तो आप समझ सकती हैं कि इस स्कोर को 272 बनाने की अगर कोशिश की जाती है, क्योंकि अगर तो फिर यहां पर india alliance अपने आप को मजबूत करना चाहेगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के पास 272 का जो स्कोर है वो नहीं है।
हाँ। हम्म। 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 नहीं, अभी अभी ये क्योंकि मजबूत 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 आंकड़ा है, यहां पर खेला करने की कोशिश की जाएगी। हम पीसीआर कुछ कह रहा है जी।
तो यहां पर ये हम आपको बता रहे हैं कि किस तरीके से ये यहां पर तस्वीर उभर करके सामने आ रही है।
जी
292 ये यहां पर फिगर है nda. और हमारे साथ बड़े मेहमान लगातार बने हुए हैं, आनंद दुबे लगातार हमारे साथ बने हुए हैं।
ठीक है, ठीक है, आनंद दुबे जी से।
आनंद जी, जिस तरीके की तस्वीर है, देखिए सामने वाले ने तो अभी नंबर भले ही उनके कम है, लेकिन शुरुआत कर दी है। शरद पवार नीतीश कुमार से बातचीत की है, और भी लोग लगातार धड़े में लगे हुए हैं, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अब जोड़ तोड़ का खेल शुरू किया जाए।
नहीं देखिए, ये जोड़ तोड़ करने की कोशिश congress पार्टी जितनी कर ले उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। nda जो है वो अटूट है और भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी है जिसको जनता ने सबसे ज्यादा समर्थन दिया है। अगर सभी दलों की बात कर ले, congress तो अभी निन्यानवे पे ही है और निन्यानवे पे सांप काटता है तो नीचे भी आना पड़ता है। तो अभी थोड़ा इंतजार करिए, प्रयास जिसको जो करना है वो कर।
अच्छा, आप कह रहे हैं लोधी साहब अभी निन्यानवे पे नहीं पहुंचे हैं। लोधी साहब
देखिए, निन्यानवे पे नहीं पहुंचे हैं, लेकिन इनकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं है। आज चंद्रबाबू नायडू जी को फ़ोन करने की जरूरत पड़ी है देश के प्रधानमंत्री जी को, जो कि कुछ टाइम बाद हो सकता है कि देश के प्रधानमंत्री भी ना हो, क्योंकि अब जो रुझान आ रहे हैं वो टोटल इंडिया गठबंधन की तरफ रुझान बढ़ते जा रहे हैं।
तो ये आप बड़ी बात कह रहे हैं कि हो सकता है वो प्रधानमंत्री ना हो।
और शाम शाम
आपका दूल्हा कौन होगा?
हाँ, इसमें
क्योंकि bjp तो यही कह रही है कि पांच साल के आप पांच प्रधानमंत्री चलाएंगे, आपका चेहरा कौन है?
चेहरा तो पता चल जाएगा, अभी रुझान आने दो, रिजल्ट आने दो, उसके बाद आपको चेहरा भी पता चल जाएगा और मजबूत चेहरा होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है।
चलिए आप चेहरा मत बताइए। योगेश जी, योगेश जी आप लगता है मेडिटेशन बीच बीच में कर ले रहे हैं, शायद कुछ आप अंदर से कहीं ना कहीं कुछ सोच भी रहे हैं कि क्या हो सकता है गणित, उसको आप मंथन कहीं ना कहीं देख कर कर रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यहां पर यह है कि भारतीय जनता पार्टी की अगर हम स्ट्रेटेजी की बात करें, आपको लगता है कि कैंडिडेट्स को रिपीट करना और कैंडिडेट्स का जो व्यक्तिगत विरोध था वो मोदी योगी के कामों पर कहीं ना कहीं ज्यादा पब्लिक के दिमाग में था, इसलिए वो व्यक्तिगत विरोध कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को ज्यादा नुकसान पहुंचाया कई सीटों पर?
देखिए, जहां भी कैंडिडेट्स की बात है, जब भी मैं यूपी में घूमा, लोगों को कैंडिडेट से बहुत प्रॉब्लम थी।
हम्म
बहुत बड़ी बात
वो योगी और मोदी पे कम बोलते हैं, लेकिन कैंडिडेट से बहुत खुंदक खुंदक थी उनको, और वो खुंदक उन्होंने सीधा बटन में, मतलब पोलिंग बूथ पे दिखाई है।
हम्म
और एक और बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, जो सिटिंग गेटिंग का जो फॉर्मूला था, ये कहीं वर्क करा कहीं वर्क नहीं करा, लेकिन जो जो सिटिंग कैंडिडेट था उसका जो पाँच साल का काम था वो कभी ऐसा नहीं था कि जनता उससे बहुत खुश थी। जैसे पेपर लीक का मामला, उसमें एमपी कुछ नहीं कर सकता वहां, लेकिन वो बैकलैश किसको कर गया, सिटिंग एमपी को कर गया। चाहे बेरोजगारी था, चाहे वो सेंट्रल का मामला था, पेट्रोल था, महंगाई था, ये सारी चीज़ों का गुस्सा जो था वो बेचारे सिटिंग एमपी पे आ गया। जहां जहां भी एमपी चेंज हुए हैं वहां तस्वीर थोड़ी बहुत चेंज हुई है।
नहीं, आपको ऐसा लगता है 2019, 2019 में और 2014 में, योगेश जी क्योंकि आप वरिष्ठ पत्रकार हैं, इस बात को आपने भांपा भी होगा कि 2014 और 2019 में एक कहा जा रहा था मोदी जी और योगी जी के नाम पर आप किसी को खड़ा कर दीजिए, अगर कोई सभासद का चुनाव न जीत पाए लेकिन आप उसको खड़ा कर दीजिए मोदी जी और योगी जी के नाम पर, वो जीत जाएगा और बंपर वोटों से वो जीत हासिल करेगा।
लाइक मिसाल के तौर पे उत्तराखंड में जी जी।
लेकिन 2024 में ऐसा परसेप्शन नहीं क्रिएट हो पाया, चाहे कास्ट फैक्टर ऐसे हो चाहे बाकी ऐसे फैक्टर्स हो, ये एक बड़ा मुद्दा रहा।
लेकिन लेकिन कुछ कुछ सीटों पर कुछ कुछ सीटों पर अनुपम वो तस्वीरें भी देखने को मिली।
योगेश जी,
योगेश जी जैसे मंडी की सीट देख लीजिए आप, कुछ सीटें ऐसी होंगी जहां पर वो नैरेटिव सेट किया गया और वो कामयाब हुआ है भारतीय जनता पार्टी।
बड़ी खबर, हूटर बज रहा है, कुछ बड़ी खबर आ रही है शायद हमारे पास, लेकिन योगेश जी आप अपनी बात को पूरा करिए।
मानना है सिटिंग गेटिंग का जो फॉर्मूला था वो कहीं वर्क करा और कहीं वो बहुत ज़बरदस्त बैकलैश करा है, खास तौर से उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश जो कि जहाँ पे दोनों लड़कों की जोड़ी को जिस तरह से डिमीन करा गया, उस तरह से डिमीन करके उनको जितना उसको मार्जिन्स में रखा गया उतना उनको फ़ायदा हो गया। जहाँ भी आप देखिए जितनी भी रैलीज थी, जितनी भी उनकी मैन टू मैन मीटिंग्स थी, उसमें जिस तरह से भीड़ उनको रिस्पॉन्ड करी थी, वो रिस्पॉन्ड कैंपेनिंग के दौरान ही असर दिखा रहा था कि शायद यहाँ समाजवादी पार्टी और इंडिया गठबंधन थोड़ा बाहर काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेगा, लेकिन इतना अच्छा परफॉर्म करेगा ये शायद उनको भी नहीं पता था। लेकिन अगर आप देख लिए अभी आंकड़े चाहे रुझान है, मुझे लगता है अनदर वन एक दो घंटे में बिल्कुल सारी पिक्चर क्लियर हो जाएगी। स्मृति ईरानी का वहाँ से हारना या पीछे रहना बहुत बड़ी बात है, लेकिन ये बात वही है कि एक एरोगेंसी जो थी पार्टी के बोलिए, इंडिविजुअल कैंडिडेट के बोलिए, या काम ना करने की प्रवृत्ति जो थी, उसका खामियाजा कैंडिडेट्स को भुगतना पड़ रहा है।
बड़ी खबर, अलीगढ़ में समाजवादी पार्टी के विजेंद्र सिंह आगे चल रहे हैं।
24 में सब।
विजेंद्र सिंह 13,813 वोट से आगे चल रहे हैं। अलीगढ़ से बड़ी खबर, भारतीय जनता पार्टी के सतीश गौतम पीछे चल रहे हैं। बड़ी खबर अलीगढ़ से, यहां पर पश्चिमी उत्तर प्रदेश का महत्वपूर्ण जिला अलीगढ़ में सतीश गौतम दो बार से चुनाव जीत रहे थे और इस बार यहां पर पीछे चल रहे हैं, तीसरी बार पीछे चल रहे हैं। आपको बता दें कि तीसरी बार जब चुनावी दंगल में वो ताल ठोक रहे हैं तो यहां पर पीछे चल रहे हैं विजेंद्र सिंह, वहां पर आगे चल रहे हैं समाजवादी पार्टी से विजेंद्र सिंह। संजीव बालियान केंद्रीय मंत्री हैं
संजीव बालियान, संजीव बालियान को लेकर भी अजय मिश्र टेनी भी पीछे चल रहे हैं केंद्रीय मंत्री, केंद्रीय मंत्री कौशल किशोर भी पीछे चल रहे हैं। बड़ी खबर इस वक्त के अपने दर्शकों को बता रहे हैं, केंद्रीय मंत्रियों को लेकर साध्वी निरंजन ज्योति भी पीछे चल रही हैं, ये भी एक बड़ा फैक्टर।
और साध्वी निरंजन भी पीछे चल रही हैं। यहां पर संजीव बालियान भी पीछे चल रहे हैं। बड़ा अपडेट यहां पर हम आपको दे रहे हैं। केंद्रीय मंत्री अजय मिश्र टेनी यहां पर पीछे चल रहे हैं। केंद्रीय मंत्री कौशल किशोर पीछे चल रहे हैं। ये बड़ी खबर, केंद्रीय मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति पीछे चल रही हैं। बड़ी खबर, संजीव बालियान भी पीछे चल रहे हैं।
इसके पीछे का क्या फैक्टर आप देखते हैं अनुपम?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि योगेश जी भी जिस बात को कह रहे हैं कि सबसे बड़ी बात यह है कि जो लोग पांच साल या दस साल, दस साल की अपनी एक एंटी इनकम्बेंसी होती है और जाहिर तौर पर इलाहाबाद से उज्जवल रमन सिंह आगे चल रहे हैं।
हम्म हम्म हाँ।
उज्जवल रमन सिंह 28,517 वोट से आगे चल रहे हैं। ये बहुत बड़ी खबर है। फूलपुर से bjp के प्रवीण पटेल आगे चल रहे हैं। यानी कि अब जो है थोड़ा बहुत उलटफेर होते हुए जरूर दिखाई दे रहा है।
हम्म
लेकिन योगेश जी के पास मैं आऊं उससे पहले मैं आनंद जी आपके पास आ रहा हूं। सवाल यह है कि अब जो वक्त है दो बजकर पैंतीस मिनट हो चुका है, आप कब यह स्वीकार करेंगे कि वाकई में अब जो तस्वीर है वो आपके मन मुताबिक नहीं है और वाकई में जो भारतीय जनता पार्टी उम्मीद कर रही थी या जो हवा बनाने की आपने कोशिश की थी, अब की बार 400 बार, फिर एक बार मोदी सरकार, वो सब कहां चली गई?
हम्म
ये हवा कहां से आपने बनाई थी? और वो हवा तो यहां पर नजर नहीं आ रही, ना 400 नजर आ रहे हैं ना हम 80 में से 80 देख पा रहे हैं।
अनुपम जी, आपके ही चैनल पे मैंने एक घंटे पहले, मैं एक बजे से आपके चैनल पे हूं, आप थोड़ा देर से जुड़े इसलिए शायद सुन नहीं पाए होंगे आप।
जी। नहीं नहीं, मैं तो सुबह से हूं सर, आपके साथ नहीं जुड़ पाया।
हाँ, लेकिन मैं, मैं, मैं जब एक बजे से हूं तो आप एक बजे से नहीं थे। मैंने उस समय भी ये कहा था
जी जी बोलिए।
आप अपनी बात रखिएगा, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर ये बड़ी खबर कि डेढ़ लाख वोटों से प्रधानमंत्री आगे चल रहे हैं, यानी कि बस कुछ ही वोटों की गिनती बाकी है और प्रधानमंत्री की जीत अनुपम तय लगभग।
कि ये नतीजे,
और बड़ी खबर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जीत यहां पर तय।
डेढ़ लाख वोटों से अभी आगे चल रहे हैं और कुछ और वोटों की गिनती बाकी है, लगभग लगभग पूरी तरीके से तय उनका जीतना माना जा रहा है।
आनंद जी से एक रिएक्शन ले लेते हैं। आनंद जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी डेढ़ लाख वोटों से आगे चल रहे हैं और उनकी जीत तय मानी जा रही है क्योंकि सवा लाख की अभी काउंटिंग वोटों की बाकी है।
हाँ, मैं जरा पहले वाले, पहले वाला आपका प्रश्न था उसका जवाब दे देता हूं।
जी जी बिल्कुल।
तो मैंने पहले ही कह दिया था कि ये जो रुझान आ रहे हैं वो हमारी आशा के अनुरूप नहीं है।
जी।
हम इस बात को मानते हैं कि उत्तर प्रदेश में हमारा जो प्रदर्शन है वो जो हम चाहते थे वैसा नहीं है। क्यों नहीं है, इसकी हम समीक्षा करेंगे, एक विषय। दूसरा विषय ये है कि जहां भी कोई कमी हुई है, अगर कैंडिडेट के स्तर पे हुई है, पार्टी के स्तर पे हुई है या किसी मुद्दे को समझने में कमी हुई है, इन सभी,
लेकिन आनंद जी, आपको नहीं लगता इन चुनावों में जो प्रचार प्रसार का दौर चला, हमने भी देखा, हमने भी उन प्रचारों को कवर किया, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में हम चुनाव लड़ रहे हैं, जिसका जिक्र भी कर रहे थे हमारे पॉलिटिकल एनालिस्ट के कैंडिडेट का जिक्र नहीं हो रहा था, वहां के विकास का और कैंडिडेट के कामों का जिक्र नहीं हो रहा था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में चुनाव लड़ना, उनके चेहरे पर चुनाव लड़ना। योगेश जी,
आप मुझसे पूछ रही हैं या किसी और से?
मैं आपके पास आऊंगी, योगेश जी भी कुछ कहना चाहते हैं। जी योगेश जी।
चुनाव लड़ा गया ये तो सभी को पता है, it was इधर फॉर मोदी और अगेंस्ट मोदी, पूरा नैरेटिव बड़ा सेट था bjp के लिए, उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं थी।
हम्म
जहां भी वोट मांगा गया मोदी के नाम पे वोट मांगा गया, विकास के नाम पे वोट मांगा गया, जो पिछले दस साल में bjp क्लेम करती है या bjp ने जो अचीव करा। लेकिन जब हम सीट बाय सीट चले जाएं, जो कैंडिडेट्स आए, जो एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर रहा, प्लस जो लोकल फैक्टर्स रहे, चाहे वो अनएम्प्लॉयमेंट का रहा, चाहे महंगाई का रहा, चाहे वो महिला सुरक्षा का रहा, उसने जो डिलीवरी का जो एस्पेक्ट था,
हाँ, यानी कि बेसिक और लोकल मुद्दे, जो मूलभूत सुविधाएं, उनका जिक्र नहीं हुआ। आनंद जी अब आप बोल सकते हैं, बोलिए।
जो लोकल, जी जी, जो जी,
हाँ,
इन सारे मुद्दों को लेके, महंगाई हो, बेरोजगारी हो, या जिस तरह ये जो भी मुद्दे जिसको आप आज ये मान रहे हैं कि इन मुद्दों की वजह से ये हो गया, इन मुद्दों को लेके समाजवादी पार्टी।
बड़ी खबर यहां पर बदायूं से आ रही है। bjp के दुर्विजय सिंह शाक्य पंद्रह हजार पांच सौ दस वोट से अच्छी खबर है, आनंद जी खुश भी हो रहे होंगे। बदायूं में आदित्य यादव पीछे चल रहे हैं क्योंकि दुर्विजय सिंह शाक्या भारतीय जनता पार्टी में संगठन में काफी सक्रिय रहे हैं। पश्चिमी उत्तर प्रदेश की कमान भी क्षेत्रीय अध्यक्ष के तौर पर वो संभालते रहे हैं।
और देखिए अनुपम, इस बार पश्चिमी उत्तर प्रदेश में अब अच्छा खासा सीट्स पर आगे चल रही है भारतीय जनता पार्टी।
और बदायूं में और दुर्विजय सिंह शाक्य ने आपको बता दें कि बदायूं से यहां पर वो आगे चल रहे हैं आदित्य यादव, क्योंकि जाहिर तौर पर शिवपाल यादव का पहले नाम था कि बदायूं से लड़ेंगे, उसके बाद फिर काफी तमाम चीजें हुई और अब यहां पर बड़ी खबर यह है कि दुर्विजय सिंह शाक्य यहां पर बढ़त बनाए हुए हैं भारतीय जनता पार्टी।
हाँ, उस सीट पर भी काफी असमंजस देखने को मिली। चलिए रिएक्शन ले लेते हैं, आनंद जी की बात पूरी कर लेते हैं। जी आनंद जी बोलिए।
जी।